विशे के उपर चर्चा करने के लिए हमने आपको अम्मिंतित किया है जैसे आपको मालूम है हर साल 25 डिसम्बर को हमारे पूर्व परधान मंत्री और भारह दतन अटल बिहारी वाजपाई जी का जन्म देवस होता है और जो इनका जन्म देवस 25 डिसम्बर को होता है उसको हमारी भारती जन्ता पार्टी मैं एक त्हार के रूप में मनाया जाता जिसको हम शुषासन दिवस कहते हैं और यह जो शुषासन दिवस है यह दिवस को मनाने के लिए इस दिवस को समझने के लिए और इस दिवस के यहां तक पहुँचने के लिए भारतिय जंता पार्टी का 60-65 साल का बहुत बड़ा एक लंबा सफर है टैर करके यहां तक पहुँचे हैं हमारे देश में शासन सिखा दिया गया था हमें अंग्रेजों के दोबारे अंग्रेज जब आये थे तो उन्होंने शासन करना सिखा दिया लेकिन वाजपाई जी अपने बच्पन से ही जिस दिन से उनका जनम हुआ उसके बाद जो उनका पूरा एक सफ़ा रहा है प्रजा परिश्यत से लेकर भारतिय जन्ता पार्टी बनने तक और उसके बाद जो उनका सफ़ा रहा है उसमें उनकी बहुत ही एक जिदोजैत रही है बहुत ही जाला उनकी कि धंग में दिखती थी रोज उनके समझने में बाद करने में वो समझ आती थी दिखती थी और जब हमारे माननिये पूरो परधान मंतरी अटल बहरी बाजपाईजी भारत अतन जब उनको मिला उससे पहले जब उनको मोका मिला परधान मंतरी बनने का तो उनोंने इस देश में शुशासन की नीव रखी कि शुशासन जो है वो क्यों जुरूरी है और उसके माणें क्या होते हैं उनका मालना ये था कि जो शुशासन होता है वो शुशासन के बाद जब उसमें अनुशासन जुड़ जाता है तो वो शुशासन होता है और जब तक आप उसमें शासन करते रहते हैं, तो वो सिर्फ एक सरकार का काम करने का धंग हो सकता है, जिसमें सरकार एक जगा में बैठ के और राजे करती है, लेकिन जब आप उसके बीच में कुछ बिंदू मिला देते हैं, तो वो शासन बन जाता है.